नमस्कार दोफ्तों मैं उजनी पंडे स्वागत आप सब कहीं ने वीडियो में नो इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि इंडियन सिकॉर्टी फोर्सेस का क्या स्टेटस है दुनिया में क्योंकि हाली में क्या हुआ कि फ्रांस ने अप्रोच किया है इंडियन गवर्मेंट को और इंडिया की तरफ से इंडिया की जो इस्टर्नल अफेर्स मिनिस्टर्स है और हो मिनिस्टर्स हैं वो डिसकॉसन कर रहे हैं कि हम कितने सोल्जर्स अपने भेजेंगे फ्रांस में क्योंकि फ्रांस में होने वाला है ओलंपिक 28 जुलाई से लेकर 11 आगस्त के बीच में और वहाँ पर सिकॉर्टी परवाइट करवाने के लिए खास तोर से जो यह आतंगवादी संगठन है यह टार्गेट कर सकते हैं और इनको लिट्रलाइज करने के लिए या इनकी साजिस को नाकाम करने के लिए खास तोर से इंडिया से इंटिलिजन्स ओपसर्स जाएंगे इंडिया से फोर्स जाएगी ओविसली इस तरह से फोर्स नहीं जाएगी कि पूरी CRPF हम लेकर पहुंच जाएं इस्पिसल ओप्रेशन करने वाले लोग जाएंगे इस्पिसल एक्सन टाक्स फोर्स ओगेरा होते हैं ऐसे जाएंगे या जो खास तोर से इसी सब चीज में सा चली गई पूरे देश की सिकॉर्टी खत्रे में पड़ गई थी बहुत ही जादा नुक्सान हुआ फ्रांस का और इसी वज़ा से फ्रांस नहीं चाहता है कि जो आने वाला ओलम्पिक्स है उसमें कोई भी दुरगणना गटे तो इंडिया से उन्होंने रिक्वेस्ट करिए कि आप अपने इस्पिसेल ओप सर्स यहां पर भेज़ दो सिकॉर्टी परवाइट करवाने के लिए बैसी के लिए यूरोप इंडिया को और नजरिये में भरे ही सोस्ताओं की पिछ है लेकिन एक मामले में पूरी दुनिया है मानती है कि जब बात आते ही सिकॉर्टी की तो इंडिया जैसा देश जो एक तरह से देखा जाए कि एपी सेंटर है पाकिस्तान आतंगबाद का उसके आतंगबादियों को काउंटर करता है अब तो पाकिस्तान इस बात को ले जाकर यूनाइटिड नेशन में भी रोनार होता है कि जो नया इंडिया है वो बहुत ज़्या जैके इंडिया ने इंडिया ने इंडिया संकोंटिनेंट पे आतंगबादियों को अच्छे से टेकल किया तो इस्पीरियंस भी चाहिए होता है अब आप देखोगे कि पिछले 10-20 सालों में कोई बहुत बड़ा उप्रेशन नहीं किया है फ्रांस ने लेकिन इंडिया हर त कभी कहीं कुछ हो जा रहा है तो ऐसे में तो इंडिया सिकूर्टी फोर्सेस को बहुत अच्छा अनव हो है कि कैसे डील करना है इस वज़ा से इंडिया काउंटर टेरिजम टीम भेजेगी फ्रांस में साथी साथ में पोलेंड भी भेजेगा ये भी किलेर हो गया हो सकता है एक दो और अलाइस कंट्रीज जो है फ्रांस की वो भी भेजे खास्तों से ग्रीस भेज सकता है इसे फ्रांस की कवर्मिन 45,000 फ्रैंस पुलिस को ड्यूटी पे तैनात करेगी साथी साथ में 18,000 ट्रूप्स को भी ओलेंपिक्स में जगा जगा पे खड़ी करेगी ताकि कि कि सीवी तरह का कोई सिकॉर्टी कंसर न उत्पन हो जाए लगों में 18,000 से 22,000 सिकॉर्टी गार्ट्स को भी ग्राउंड के आसपास में खड़ा किया जाएगा मतलब पूरी सुरच्चा होगी लेकिन हुआ क्या कि 2023 में बहुत ज़्यादा जो ये माइग्रेशन करके लोग गए हैं इन्होंने वहाँ पे बहुत आगजिनिकरी और बहुत ही जादा नेशनल सिकॉर्टी उनके खत्री में आ गई है आप लोगोंने वीडियो देखी होगी इस वज़ा से फ्रांस किसी भी परकार का कोई लूप होल नहीं छोड़ना चाता है क्योंकि साख बहुत मजबूत ह प्रांस की और अगर कुछ हो गया इस तरह के गेम में तो बहुत दिक्कत होगा और आप लोगों को अगर लग रहा है कि ऐसे कभी हुआ है तो हुआ है म्यूनिक ओलंपिक चेम हो रहा था जर्मनी में उसमें प्लिस्ताइन के आतंकबादियों ने इसराइल के एथलीट और क पर पर बोम फेक दिया तो कोई जिन्दा रही बचा समर गए थे उसके बाद में किया हुआ कि इसराइल ने फिर रेवेंज लिया और ढूंड ढूंड के मारा पचास साल लग गए मारने में लेकिन छोड़ा किसी को नहीं तो ऐसा होता है कि देखो जो भी एनिमी कंट्रीज जाएं वो खेल खेलती है इसे मोगे पर तो इतने बड़े गेम में वो अपना कोई खेल ना खेल जाए इस वजा से इंडिया की काउंटर ट्रेरिजम टीम को इंवाइट किया है फ्रांस ने किया हो और हमें सुरच्छा परवाइट करो क्योंकि आपके पास में इस्पीरियं जाएंस है